हेलो, गुड इविनिंग दोस्तों, 20 अक्टूबर 2019 की प्रिलीम सब्टर सीरीज में आपका स्वागत है तो देखते हैं आजगी हमारी न्यूज की तरफ, इससे पहले देखो अनकेडमी की तरफ से आपको की इनफॉर्मेशन है कि अनकेडमी पे आप कोई भी प्रोग्राम जोइन करते हो, तो अगर आप ये रेफल कोड यूज करोगे देवंदर सिंग 27, तो इससे आपको उस प्रोग्राम में 10% ओफ है, वो मिल जाएगा और अनकेडमी पे इंटरनल सिक्यूर्टी की क्लासे हैं, वो अपनी स्टार्ट हो चुखी है पहले से ही, इसे के साथ आप उसके कोई भी डाउट होगर है, वो भी वहाँ पूछ सकते हो, लाईव क्लासे रहती हैं, और दो दीरे दीरे हैं, वो आया की क्लासे भी वहाँ पी ऐस बिदे बसर को हो जलदी स्टार्ट होने वाला वाला है अब आज का जो पहला आर्टिक्ल है वह है आ पर तुलागी आईलेंड के बारे में देखों इंपोर्टन न्यूज्ञ यह आ यह बैसिकली अभी चाइना की एक कंपनी है उसने लीज पे लिया है उसी को लेकिन वो यहाँ पे आई है तो इससे का यह माना जा रहा है कि चाइना की जो प्रजेंस है फेसिपिक ओसियन में वो लगा था चाइना अपना दबदबा बढ़ाता जा रहा है अब इंपोर्टन हम Location है इसमें सबसे काम के चीजद देखो जो तुलागी आइलेंड है वो बैसिकली Solomon Islands का गुरूप है इसी का एक पार्ट है Solomon Islands में कहे है leap का यह जाती है यहाँ पर पापा झानीय जो पनत्य हु령 है इसके बाद में नीचे उस्टेज लागी लोकेशन हो गई है यहाँ पर हम बात करें तो फिजी एक इंपोर्टेंट कंट्री आ जाती है तो इस विए आपके लोकेशन बाता है तुलागी आईलेंड तो इसकी लोकेशन आपको धान में रखना है कि चायना की एक कंपनी ने भूंच है वो क्या गयता अभी जो कि हम एक चोटा राडर है जो की फोन में अवलेबल है यह क्या करेगा ये राडर हमारे फोन के आपक्श जो भी एक्टिवटी तो गी उस जैसे कि मानलो यह यहां पे phone है इसके आसपास जो ही अगर हम phone को उठाने की तरफ जाते हैं या फिर हम phone को जैसे की आगे on connect कोशिस करते हैं इसके आसपास कोई भी activities होती है तो यह उसके motion को capture करके पहले उस तरीके से activity हो start कर देगा तो यह basically काम है जैसे example है मानलो की phone यहां इस तरकी का एक advanced method है जो यूज क्या गया है project शोली ध्यान important चीज यह है कि एक तो Google का project है और इसमें radar का यूज क्या जाता है ताकि जो भी human activities होती है आसपास phone के उनको capture क्या जाता है और क्या है कि जो radar है वो electromagnetic wave को फैल लाता है और वो electromagnetic wave है उनकी help से जो भी activities होती है उसको capture क जाता है अब इसमें एक छोटी सी news यह थी कि भाई इंडिया में जो यह phone है वो launch नहीं हो पाएगा इसका reason यह दिया गया था क्योंकि इस जो radar था ना इसकी जो frequency है वो है 60 GHz वाली और यह जो frequency है 60 GHz वाली यह basically इंडिया में अविलमल लोगों के लिए आफिर आप हो सकते हो आम जन्ता के लिए अविलेबल नहीं है मतलब इंडिया में इसको risk ban है वो क्या गया है इसलिए लोग इस चीज़ का खाया या इस चीज़ को यूज हो इंडिया में नहीं कर पाएंगे नेक्स जो हमारा आर्टिकल है यहां पर वह है state of the world's children report 2019 इंपोर्टन बात यह है कि world's children report 2019 है वो UNICEF के द्वारा रिपोर्ट है वो जारी किगी है UNICEF मतलब United Nation Children Fund यह देखो basically world war 2 के बाद बनाया गया था यह group इसका motto यह था कि world war 2 के बाद काफी सारे बच्चे थे वो अनात हो गयते बेगर हो गयते तो उनके development के लिए उनके future को secure करने के लिए यह fund हो established किया गया था बाद में इसे UN द्वारा भी recognize किया गया था इसलिए इसको United Nation Children Fund के नाम से जाना जाता है अभी इस report में देखो उस parameters का युद्ध क्या गया है जैसे कि health को लिए इंडिकेटर जिसे माल अगर scenario की बात देखें तो इस report में एक आगया है कि पांच साल तक के बच्चों की basically बात यहां पर की जारी है कि पांच साल तक के जो बच्चे है ना इस में से हर तीन बच्चों में से एक बच्चे है ना वो malnutrition से पिड़ित है यनिकि उसको ना तो प्रिया तो ढंक से खान यनिकि इंडिया में पांच साल तक के जो बच्चे है इसमें 50% बच्चे ऐसे हैं जो malnutrition से पिड़ित हैं कूपोशन से पिड़ित हैं इसे के साथ ही इंडिया में जमैलाए हैं इनमें भी 50% मैलाए हैं वो एनिमिया से पिड़ित है यनि इसमें बलडगी कमी है वो देखने गीख का काम है वो यहां पे कर रहे हैं अब हमने इक problem तो challenge देख ली अब बात ही आते हैं कि भे government ने क्या क्या effort है वो यहां पे की हैं देखो government के तीन अभियान है यह वो आपको धार में रखने हैं में भी उच हो सकते हैं आंसु राइटिंग में और वैसे भी उच्पेस ही बूच सकती हैं एक तरह है पोष्ण अभियान जो कि नेशनल नोतिशन मिशन के दाब चला गया है इसके साथ ही एक प्रोग्राम चलाए गया है अनयम्यआ मूज भार्त प्रोग्राम जिस प्रोग्राम का टार्गट यह है कि allemaal इंडिया में एनईम्या जो विमारी है इसas weighted होगई तीसरे होँ नए है यह आपको धान मेन लटक काफ 6 x 6 x 6 यह जो प्रोग्राम है यह बेसिकली किस अटर्ट है तो यह हमारे देश में जो हम बात करें यहां पर एनिमिया की प्रोब्लम है महिलाओं में इसकी टेस्टिंग इसके ट्रीटमेंट है इन सब की इन्फोर्मेशन हेल्दी टिप्स के लिए इस प्रोग्राम के देख लेते हैं देखो वीर सावर्कर के दोवरा एक प्रोग्राम एक रिवोलुशनरी आइडिया जिस लेया गये थे और उसी के तयात उन्हें को ओर्गनेसिंग बनाई थी जिसका नाम था मीतर मेला जो की काफी इंपोर्टन थी आपको धान हो तो मीतर मेला इंपोर्टन चीज इनकी आती है वीर सावर्कर की कि बै इन्होंने जो सववडेसी अइटम से इनको अपनाले के लिए अपनावो का नारा इसे के साथ ये विदेशी वुस्तों के भाइसकार और विदेशी आइडियाज का भी भाइसकार है वो करते थे इसे लिए इनोंने 19 1905 में सवदेशी मुमेंट चलाई थी और इसे के अतायत इन्होंने बॉनफायर इने की जो विदेशी आइटम थे इनकी होली जलाई थी ताकि इसको खतम क्या जसके विदेशी को बगाया जाए और सवदेशी को अपना जाज़के इसके बाद में बाद इंपोर्टन बात या थी कि यह इनकी बुक थी जो को यूपियसी पूछ सकती है बुक का नाम है दा हिस्ट्री ओप दे वार उफ इंडियन इंडिपेडेंस जो की बैसिकलि यह थार सोस्तेयों में जो सिपाई मुटी यह जो सिपाई विद्रोव हुआ इसके बाद में वीर्स सावर्गर को 1909 में जबके मारले मेंटो रिफॉम आये थे उस तोरा इनको अरेश्ट के लिया गया था और उनके किलाफ चारवाई है वो की गई थी इसके बाद अगर मैं इनके ओर देखें जो भी इनकी उपलब दी थी उनमें तो देखो इन्हों न इनको Lord Buddha से compare गया था कि इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, तो यह आप धान रखना है, इसी के साथ एक बात ही है, कि जो इन्होंने two nation theory है, जो कि हिंदी तुआ को लेके आई थी basically, कि हिंदू और मुस्लिम है दो separate nation बनेंगे, इनको एक theory लेके थे 1937 में, और वो की दी गई थी, इसके बाद हम और इनके activities देखें, तो आजादी के बाद 1964 में वीर सावर कर रहा है, इन्होंने basically एक hunger strike चला दी थी, और उसे के तयत इनका देहान तर वो हो गए था 1966 में, इसके बाद हम देखें, तो important int के नाम पे basically जो हम देखें यहां पे, कि अन्दमान निक नेक्स जो आर्टिकल हो है, इंडिया इन्वेशन इंडेक्स, देखो इंडिया इन्वेशन इंडेक्स है, इन्नी की ट्रिपल आई, या क्या आप से बोल सकते हो, आई थी, त्री आई, 2019 का ये जारी क्या गहा है, important चीजी है कि निति आयोग के द्वारा इस इंडेक्स को जा आ रहे हैं, इसको focus यहां पर ख्यक, तो इस report में यह आया है, इस इंडेक्स में, कि भाई, जो करनाट का state है, इसने इन्वेशन को लगे बहुत अच्छा काम की है, इसमें से score दिया गया है सब इस states को, तो करनाट का जो score हो रहा है 35.65, तो करनाट का नमर वन पे रहा है, इस कि GIA है, इसमें इंडिया की जो position इस बार वो रही थी, 57 out of 126, यह जो global innovation index था है, 2018 में release किया गया था, उसमें इंडिया की ranking, 87 भी ranking रही थी, 26 country में, जो कि काफी अच्छी थी, तो यह जान रखना के बहुत, state को और भी अच्छा काम करना है, ताकि हमारे देश में investment और आगे बड़े, अब हम आगे देखते हैं, विक्रम सारा भाई के बारे में, देखो अभी विक्रम सारा भाई की पूर्ण ने दिख्याय थी, तो उसी को लेकर आर्टिकल यहां पे आया है, विक्रम सारा भाई है, इनका contribution हमारे देश के जो हम बात करने की space program है, इनमें बहुत ही अ 1962 में बनाए गी थी, इसके जो chairman थे या जो हम बोले हैड थे, वो थे विक्रम सारा भाई, इनके सानी देन में इसको बनाए गया था, इसके बाद में जो ये Indian National Committee for Space Research थी, इसका नाम चेंज कर दिया गया था, Indian Space Research Organization 1969 में, इनकी इस रो का निर्मान है, वो 1969 में किया गया था, इ इसके बाद में हम और देखें, तो उन्हें कोस्मिक रेक की study भी की थी, ये भी एक important fact आजाता है, और जो इंडिया का पहला rocket है, जो की थुमबा से launch किया गया था, थुमबा घांपे है, केरला में है, वो भी इनिका setup है, वो क्या गया था, तो ये धान रखना है कि थुमबा से पहला rocket इंडिया ने launch किया था, वो भी मलब विकरम सारा भाई का योगदान था, उन्हीं के सानिद्य में हुआ था, इसके बाद में देखो विकरम सारा भाई है, उनको हमारे देश में टीवी लाने का स्रे है, वो दिया जाता है, जो cable TV प्रोग्राम है वो, क्योंकि नही सारा कि जो प्रोग्राम से हैं, उन्हीं के तायद इंडिया में TV लेके रहे थे, 1975 में एक प्रोग्राम था, जिसका नाम था है, सेटलाइट इंस्ट्रक्शन टेलिविजन एक्स्परेमेंट, इसी के तायद इंडिया में TV है, table TV है, वो लाए गया था, इसके बाद में देख इंडियन इंस्टूट ओप मेनेजमेंट एहमदाबाद, उनका भी फाउंडिंग मेंबर है, वो विक्रम साराबाई रहे थे, इनको पदम भूष्ण अवार्ड से भी समान किया था, 1966 में, इसके बाद इनको 1972 में पदम भूष्ण अवार्ड से भी समानी था, वो किया गया तो यह इनका हमारे Space Research Program में बहुत बड़ा अवगदान था, तो इसके बारे में हमने कुछ स्वेक्ट यहां पर डिस्कस किये, नेक्स और आर्टिकला यहां पर होगा है, एर क्वॉटरी इंडेक्स के बारे में, देखो, एर क्वॉटरी इंडेक्स है, इसमें हमें धान ये रखना है, कि एर क्वालिटी इंडेक्स में कौन-कौन से पॉलूटरेंट को यूज किया गया है, इस पर UPSC ने कुछा था, 12, वोजा 16 में और 17 में भी तो अब वापस भी UPSC कुछ सकती है क्योंकि आज गी टाइम पे हमारे देश में एर क्वालिटी की प्रोडम लगतार बढ़ती जा रही है तो इसमें बेसिकली 8 गेसों का यूज करता है एक तो PM10, PM2.5, NO2, Nitrogen Dioxide, इसके बाद में Sulfur Dioxide, इसके बाद में Carbon Monoxide, इसके बाद में Ozone, इसके बाद में NS3 या Ammonia और Phyl Lade या PB यह धान रखना इसमें Carbon Dioxide को include नहीं किया गया तो आप confuse मत हो जाना और बेसिकली जो पिछले 24 गंटे होते हैं इनके एवरेज गेसे पे इंडेक्स है वो हवा में जो भी PM10, 2.5, NO2 अगर होती है इनका एवरेज निकाल करता है कि इसके बाद में हम बात करें तो पूर, वे पूर, इस तरफी अलग लगेक्स में डिवाइड है वो की गई है तो मैं लिए जान रखना की कौन-कौन से पॉल्टेंट को Air Quality Index में में मेजर है वो किया जाता है इतली की government ने जो वेज बात करें, इंटरणेट के अबर भी text वह लगा है तो यह पहला type का zo कहीए यह आप पर कापी साराaz क्रांशन होते हैं यह फेसबुक में एड वगरा चलाते है तो उनकी की लिए जो भीrat Shopify पेमेंट वगरा इनको गूगल पे 20 तरह के payment वगरा होते हैं Amazon पे भी तो जितना भी payment होगा ना उस payment के साफसे तो 3% लेवी चार्जिस है वो लगेंगी internet रांजिशन पे और वो पैसा जाएगा webtext की form में इतली की government के पास तो इस तरह के अपने आप में एक पहला text से start किया गया है webtext के नाम से next एक चोटी चीनोश्ती वो थी यहाँ पे सहरा silver आंट के बारे में देखो सहरा में एक silver आंट है जो बात करें हम पे वो पाई गई है इसका यह माना जा रहा है कि तो सहरा की silver आंट है यह word यह सबसे fastest चलने वाली चीटी है यह आपको धान में रखना है तो यह एक छोटा सा फ स्टेट है रज्य है इसकी लोकेशन बाग के तो मेडिटेरियन सी के साइड इसे फेश से वो करता है और एक साइड इसका जो बॉर्डर है वो फ्रांस कोटच यहां पर करता है मतलब बॉर्डर का है अब इंपोर्टेंट चीज क्या है पहली बात तो यह कि जो आईविरियन प वगरा देने को लेकि referendum वगरा करवा रहे थे कि हमें अलग से देश बनाया जाए क्योंकि हमारी लेंग्वेज है वो स्पेंट से लग है हमार कल्चर अलग है हमारी पार्लेमेंट अलग है सब कुछ कलर जंडा वगर अलग है काफी साइड इमांड हो यहां पर की जा रही है यह उन हिस्ट्री भी स्पेंट से काफी अलग है तो 2017 में आपर referendum भी वा था पर उस टाम पर referendum में दिक्कत क्या आई थी कि referendum में क्यों 43 % लोगों ने पार्टिचपैट किया था और उन 43 % लोगों में से यह का गया था 43% लोगों ने participate किया इस में से 90% ने तो ये कहा था कि केटालोन ने एक अलग से नया देश है वो बनाया जासके बट ऐसा नहीं हो पाया था क्योंकि जो यहां पर voting होई थी वो 43% होई थी 50% से जादा नहीं हो पाया थी तो काफी सारे issues आये थे तो अभी वापस यह news में आया है तो केटालोने की location आपको धान रखने की भई है कहां पर है next जो article हो यहां पर वो है खौन रामलीला के बारे में तो जो खौन रामलीला को लेके news यह आई है भी कि उत्तरप्रदेश का जो culture department है वो अभी country की पहली training है performance program है वो आयुजित करने जा रहा है खौन रामलीला के collaboration को लेके इसके साथ Thailand government के साथ यह जो खौन रामलीला है इसके लेके उत्तरप्रदेश गोवर्मेंट Thailand government के साथ एक collaboration करके एक performance है वो दे रही है अब important बात हम देखते हैं आपे खौन राम लीला तो जो को खौन रामलीला है वो एक mask की form में रामलीला अराठाрь खुत के जाती है जो कि Thailand की एक कला है तो यह आपको ध्यान बेखना है कि Thailand की है खौन रामलीला जो कि मलब mask मुकोटे के रूप में परदसित के जाती है कुछ इस तरह के से इसे मुखोटे पहने जाते हैं और फिर पूरी रामाइन को इसो है वो यहाँ पर क्या जाता है important बात इसमें क्या है कि mask लिगा के dance है वो perform के जाते है रामलिला का इसमें को dialogue नहीं होता कोई background वो इसो अगरा नहीं होती बस क्योल पीछे मलब background में रामाइन है उसकी story है वो चलती रहती है और उससे की form में आगे फिर यह पर दसनी है वो यहाँ पर की जाती है सबसे important fact यह है कि कौन राम निला को UNESCO की Intangible Culture Heritage Site में भी include हो यहाँ पर क्या कहा है तो यह फेक्ट यूपे सी पूछ सकती है तो यह थी आजगी हमारी discussion तो फिलाल की discussion में एतना ही है Thank you, thank you guys for discussion